स्वागत है आपका हमारे इस चैनल में हम देख रहे हैं NCIT 9 से लेकर 12 तक के लिए आज का जो हमारा important question है grammar question क्या दिया है मुहावरे और लोकोक्ति में अंतर लिखिए ये question ऐसा question है जो 9 से लेकर 12 तक की exam में पूछा जाता है और लगबग हर exam में ये पूछा ही जाता है तो मु मुहावरे में हम लिखेंगे कि जो मुहावरे होते हैं मुहावरे वाक्यांस होते हैं कहने का मतलब एक वाक्यांस के रूप में होते हैं और जो लोकोक्ति होती है लोकोक्ति एक पूर्ण होती है क्या होती है पूर्ण वाक्य होती है ठीक है दूसरा हम देखते हैं मुहावर शब्त होता है आपको बड़ा इजी ली याद कर ले ना इसको फॉर्थ पॉइंट क्या है मुहावरे का एक शेत्र एक वाक्य होता है और आगे इसमें बताया है लोकोगति की व्यापति कहीं वाक्यों तक पहुंचती है आगे बताया है मुहावरे संक्षिप्त होते हैं और लोकोगति विस्तरत होती है इसके बाद हम देखते हैं कि कुछ मुहावरे के उधारन जो हमको दिये गए थे वो और कुछ लोकोगति के उधारन हमें दिये गए थे जो जो मोहओरे का उदाराने और उदाने और विए दिल्वा दिल्ग आपको अन्धा पुटा का पाल हो ना जादन नागतुता तो जो आपके और हो नहीं करें तक विए जो सब्सक्राइब कुए पूल करें तो भूता कि दल्था दिल्था कि और भूता है। और आपने पर इसको निपिया है या निपिकाई तो भी आपने तो दिखिए है थैंक्यू बाइस